आज हम लेंगे odd number की तिहाई, in short, अगर हम इसको mathematical language में अगर इसको define करते हैं, तो odd numbers are those numbers which are not divisible by 2, we cannot divide them by 2, correct? 1, 3, 5, 7, 9, अगर सिरफ 10 सकी गिंती लेते हैं, तो 1, 3, 5, 7, 9 are the odd numbers, rest of them 2, 4, 6, 8, 10, they are divisible by 2, they become even numbers, तो आज हम उठा रहे हैं, सिरफ 1 से 5 तक की गिंती, और इसमें हम जो odd numbers आते हैं, वो कौन-कौन से हो गए, 1, 3, और 5, तो इन odd numbers की तिहाई हम करेंगे, देखा कमाल की बात है न, अब dance में भी हम mathematics ही पढ़ रहे हैं, तो कितना मज़ा आ रहा है, maths की period में भी maths हम पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर हम dance के माध्य हम से maths पढ़ रहे हैं, और maths करते-करते, dance भी कर रहे हैं, तो कितना मज़ा आता है हमको rules की class में, क्यूंकि हमारा जो नृत्त है बच्चों, यह सभी subjects का समावेश है, इसमें mathematics भी आता है, English भी आता है, Hindi literature भी आता है, और बहुत सारी तीज़े आती है, value education भी आती है, तो चलिए शुरू करते हैं हमारी इस तिहाई से, तो इस तिहाई में, क्यूंकि मैंने आपको बताया, तिहाई का मतलब होता है, जबी भी हम किसी भी चीज़ को तीन बार करकर सम पर आते हैं, उससे तिहाई कहते हैं, ठीक है, तो अब मैं एक बार आपको यह पूरी की पूरी तिहाई बोल के बताऊंगी, ताकि आपको एक clarity of mind यह दे दे और उसकी बार इसको करना सिखेंगे, चलिये बोल दे, 1,2,3,4,5, 2,3,5, 1, 2,3,5, 4,5. तो इस तरह से होती है ये तिहाई एक तीन और पाच कहीं भी आपने सुना मैंने दो चार शे का प्रयोग किया है किया था नहीं किया तो इसलिए हम इसको और नंबर की तिहाई बोल रहें क्योंकि तीनों बार मैंने सरफ एक तीन पांच नंबरों का ही नाम लिया और वही गिंती हम अपने पैरों से निकालेंगे चलिए शिखें यसे तो बहुत धीरे धीरे करके इसको करने के कोशिश आज अपना इस तना से लेते हैं अब हम हाल-फिलाल क्या कर रहे हैं क्यूंकि हमें पूरा आपना कॉंसरेशन सापने हातों को बांध रहे हैं और ध्यान से इस कई .. ठीक है? तो कैसे हुआ यह? 1, 2, 3, start 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 ओके? तो लेट्स दू दी इंटायर तिहाई अब जो हमने एक तीन पांच, एक तीन पांच किया ना अब इसको एक तीन पांच, एक तीन पांच, एक तीन पांच, तीन पांच, तीन बार करेंगे तो हमारी बन गई तिहाई तो चलिए अब इसको पूरा करते हैं Alright, let's do it. 1, 2, 3, start. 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 तो इस तरह से हमारी पूरी की पूरी तिहाई complete हुई. सेम चीज को कॉपी पेस्ट किया दूसरी बार फिर सेम चीज को कॉपी पेस्ट किया तीसरी बार तो इस तरह तीन बार करने से हमारे बनी तिहाई और तीन बार करने के बाद हमें आना है संपर संपर मतलब पहली मात्रा आल राइट तो एक काम करते हैं एक बार इससे हम लो लोग मतलब दो ती बार इसको फिर से करते हैं ठोड़ी सी फास्ट स्बीड में करने के कोशिच करें सरय करें चैनल बां तु थी सार्ट दें लडडर देंशडर सार्ट सार्ट देंशडर्ट लो टेंशडर्ट